Welcome, good morning all DMLT students. तो आज का लेक्चर आपका हिस्टोपैथोलॉजी के अंदर किसके ऊपर है? Today's lecture on cell block preparation and Barr bodies. यानी सेल ब्लॉक प्रिपरेशन यानी क्या है, कोई साइटोलॉजिकल सैंपल को अपन हिस्टोपैथोलॉजी के प्रोसीजर से अगर करके प्रिपेयर करके उसका ब्लॉक और एग्जामिन करते हैं, और बार बॉडीज यानी एक्स क्रोमोसोम फीमेल्स में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है सेल ब्लॉक प्रिपरेशन। तो ये cell block is a method of preparing cytological material, यानी सेल ब्लॉक क्या एक मेथड है जिसके द्वारा अपन क्या है साइटोलॉजिकल मटेरियल को प्रिपेयर करेंगे, so that it can be processed section, यानी इसको क्या है सेक्शन की तरह अपन प्रोसेस करेंगे, जैसे टिश्यू प्रोसेसिंग की थी वैसे स्टेन करेंगे and view as a histological section. Section की प्रोसेसिंग करेंगे, फिर उसको स्टेन करेंगे और उसको हिस्टोलॉजिकल सेक्शन की तरह ही देखेंगे। वो क्या है, सेल ब्लॉक प्रिपरेशन बोलते हैं उसको। नेक्स्ट है type of cell block preparation. तो एक तो है direct processing of tissue fragment present in fluid, यानी क्या है ये अलग अलग प्रकार के होते हैं सेल ब्लॉक प्रिपरेशन। तो डायरेक्ट प्रोसेस करके टिश्यू फ्रेगमेंट को फिर प्रेजेंट करेंगे। Fixed sediment method, bacterial agar method और क्या है simplified cell block technique using alcohol, यानी अल्कोहल को काम में लेके किसी ब्लॉक को फिक्स करना सबसे सिंपल टेक्निक है। तो सेल ब्लॉक प्रिपरेशन क्या है कि एक मेथड है जिसके द्वारा अपन साइटोलॉजिकल स्मीयर को या साइटोलॉजिकल मटेरियल को तैयार करते हैं किसी हिस्टोलॉजी के प्रोसीजर को काम में लेके, और उसको किस तरीके से देखते हैं, हिस्टोलॉजिकल सेक्शन की तरह देखते हैं। नेक्स्ट है type of cell block preparation में, तो पहला है direct processing of tissue fragment present in fluid, दूसरा है फिक्स्ड सेडिमेंट मेथड, तीसरा क्या है बैक्टीरियल आगार मेथड, और चौथा क्या है simplified cell block technique using alcohol, यानी अल्कोहल को काम में लेके क्या है सेल ब्लॉक प्रिपरेशन तैयार करेंगे अपन। नेक्स्ट और कौन से कौन से टाइप के हैं सेल ब्लॉक प्रिपरेशन करने के मेथड, तो एक है कॉम्पैक्ट सेल ब्लॉक टेक्निक, दूसरा है प्लाज्मा थ्रोम्बिन मेथड, इन प्लाज्मा के अंदर आपको पता है थ्रोम्बिन क्लोटिंग फैक्टर प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है सेल ब्लॉक फ्रॉम मिलीपोर या हिस्टोजेल मेथड। नेक्स्ट है जिलेटिन एम्बेडिंग, यानी एम्बेडिंग किसके द्वारा करेंगे, जिलेटिन के द्वारा।
celloidin bag, और क्या है cell block preparation from scraping और साइटोलॉजिकल स्मीयर, यानी किसी चीज़ को स्क्रैप करके उसकी क्या है साइटोलॉजिकल स्मीयर प्रिपेयर करेंगे, उसके द्वारा सेल ब्लॉक प्रिपरेशन करना उसकी। नेक्स्ट है ऑटोमेटेड सेल ब्लॉक प्रिपरेशन, और सर लास्ट ही लास्ट क्या है एल्बुमिन मेथड। तो इसके अंदर से मोस्टली लैब के अंदर कौन सा मेथड काम में लेते हैं अपन सेल ब्लॉक के अंदर, तो एल्बुमिन मेथड सबसे ज़्यादा काम में लिया जाता है। तो सबसे पहले कैम्पो कॉम्पैक्ट सेल ब्लॉकिंग, फिर plasma thrombin method, cell block from millipore, histogel method हो गया, जिलेटिन एम्बेडिंग मेथड हो गया, सिलोइडिन बैग हो गया, या फिर क्या है cell block preparation from scraping cytology या ऑटोमेटेड सेल प्रिपरेशन हो गया, एल्बुमिन मेथड हो गया। तो ये सारे क्या है अलग अलग मेथड है किस चीज़ के, सेल ब्लॉक प्रिपरेशन के। नेक्स्ट देखिए आप क्या चीज़ है कि अपन क्या नेक्स्ट क्या करते हैं सेल ब्लॉक प्रिपरेशन में स्पेसिमेन किसका लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए जैसे आरएनए मटेरियल हो गया किसी सेल का, या फिर स्पूटम हो गया यानी कफ हो गया, इफ्यूजन फ्लूइड हो गया, यूरिन सेडिमेंट हो गया यानी यूरिन को सेडिमेंट यानी सेंट्रीफ्यूज करने के बाद जो सेडिमेंट बचता है वो हो गया, या फिर वॉशिंग या फिर किसी चीज़ की यानी लार्वा वॉशिंग की है, या फिर क्या है ब्रोंकियल वॉशिंग की है, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल वॉशिंग का कोई सैंपल हो गया या लावेज हो गया। तो ये है स्पेसिमेन। नेक्स्ट एडवांटेज क्या होती है सेल ब्लॉक प्रिपरेशन की, slides are more readily interpretable by histologist. यानी स्लाइड क्या है, स्लाइड को अच्छे तरीके से एग्जामिन कर सकता है, वो इंटरप्रीटेबल हो जाती है किसके लिए, हिस्टोपैथोलॉजिस्ट के लिए, यानी ईजी हो जाती है। Next availability of a block facilities more section, यानी कई प्रकार के अपने अलग अलग सेक्शंस अवेलेबल हो जाते हैं सेल ब्लॉक के द्वारा। Concentrated in a small area of the slide so examine consume less time. और जो कंसंट्रेशन है यानी कंसंट्रेशन जो सेल का मटेरियल है वो क्या है कंसंट्रेटेड हो जाता है, सांद्र हो जाता है थोड़ी दूर में, तो उसको क्या है इजीली एग्जामिन किया जा सकता है, टाइमिंग भी, टाइम भी कम कंज्यूम होता है उसमें।
Next, storage of cell block is easy than stain slide. और इनका जो स्टोरेज है यानी इनको स्टोर करना है सेल ब्लॉक्स को, वो बहुत ईजी होता है, यानी लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। किसके कंपैरिजन में? स्टेन की स्लाइड्स के कंपैरिजन में। तो स्पेसिमेन क्या हो सकता है, जैसे आरएनए मटेरियल हो गया, स्पूटम हो गया, इफ्यूजन फ्लूइड हो गया, यूरिन सेडिमेंट हो गया, या वॉशिंग या लावेज हो गया। एडवांटेज क्या है सेल ब्लॉक की? तो स्लाइड्स को जो एग्जामिन के लिए यानी इंटरप्रीटेबल हो जाती है हिस्टोपैथोलॉजिस्ट के लिए, और क्या है अलग अलग ब्लॉक्स की फैसिलिटीज़ मिल जाती है, एक सैंपल से कई ब्लॉक प्रिपेयर हो जाते हैं। नेक्स्ट, स्लाइड के ऊपर छोटे ही एरिया के अंदर क्या है मटेरियल क्या है कंसनट्रेटेड हो जाता है, तो उसको एग्जामिन करने भी, भी कम टाइम लगता है। फिर क्या है स्टोरेज सेल ब्लॉक्स का जो है वो क्या है ईजी है किसके कंपैरिजन में, स्टेन स्लाइड को स्टोर करने के कंपैरिजन में इनका स्टोरेज जो है वो बहुत ईजी है। सेल ब्लॉक्स को अपन ईजिली लंबे समय तक क्या है स्टोर करके रख सकते हैं। इसीलिए क्या है अपन सेल ब्लॉक प्रिपरेशन मेथड को ज़्यादातर काम में लेते हैं लैब के अंदर। नेक्स्ट क्या है और क्या है और एडवांटेज क्या है इसके, तो देखिए नो नेसेसिटी ऑफ बायोप्सी, यानी कोई ज़रूरी नहीं है इसके अंदर कि सेल ब्लॉक प्रिपरेशन के लिए किसी का बायोप्सी का सैंपल लिया जाए, यानी लिक्विड फ्लूइड से भी अपन क्या सेल ब्लॉक को प्रिपेयर कर सकते हैं। और डिसएडवांटेज क्या है इसके, तो compared with routine smear it takes longer time, यानी अगर अपन रूटीन स्मीयर के साथ इसको कंपेयर करें तो इसको प्रिपेयर करने में ज़्यादा टाइम लगता है। स्पार्स सेलुलरिटी, यानी जो सेलुलरिटी होती है सेल्स के जो कंपोनेंट है उनको स्पार्स कर देता है, डैमेज कर देता है, यानी तलसिट कर देता है, वो क्या है उनके ऊपर इफेक्ट पड़ता है। डिस्टोरिएशन आर्टिफैक्ट्स, और आर्टिफैक्ट्स हैं वो क्या है उनके अंदर डिस्टोरिएशन आ जाता है, उनकी स्ट्रक्चर क्या है डैमेज हो जाती है। तो डिसएडवांटेज यानी रूटीनली जो स्मीयर प्रिपेयर करते हैं हिस्टोपैथोलॉजी की लैब में उनके कंपैरिजन में ज़्यादा टाइम लगता है, सेलुलरिटी स्पार्स हो जाती है और डिस्टोरिएशन आर्टिफैक्ट्स। नेक्स्ट क्या है एल्बुमिन मेथड, यानी लास्ट में जो मेथड देखा था आपने उससे अपन सेल ब्लॉक कैसे प्रिपेयर करेंगे। तो in one M L of sediment add two to thirty percent bovine albumin, यानी एक एम एल सेडिमेंट के अंदर, यानी किसी यूरिन का सेडिमेंट हो गया, कोई भी सैंपल है उसका सेडिमेंट लिया, उसमें क्या है दो से तीस परसेंट अपन क्या ऐड कर देंगे, बोवाइन एल्बुमिन ऐड कर देंगे। Add ninety percent alcohol to fix the specimen, और इस स्पेसिमेन को स्लाइड के ऊपर फिक्स करने के लिए अपन क्या लेंगे, नाइन्टी परसेंट एल्कोहल को ऐड कर देंगे।
Place this mass in the properly labelled cassette और ये जो मटेरियल अपन ने प्रिपेयर किया है, उसको क्या है? लेबल्ड यानी मार्क की हुई कैसेट के अंदर अपन रख देंगे। और place the cassette in fixative and submit for processing as tissue और फिर क्या है, उस कैसेट को किसमें रखेंगे? फिक्सेटिव में रखेंगे। और फिक्सेटिव के बाद में उसको सबमिट कर देंगे किस चीज़ के लिए? टिश्यू प्रोसेसिंग के लिए। यानी आगे का प्रोसीजर कैसा होगा सेम टू सेम जैसे हिस्टोपैथोलॉजी के अंदर अपन क्या है, किसी स्पेसिमेन को बायोप्सी को एग्जामिन करते हैं, उसके तरीके सारे प्रोसीजर होंगे। तो सबसे पहले तो एक एम एल सेडिमेंट लेंगे, जिसके अंदर क्या ऐड करेंगे, तीस परसेंट, दो से तीस परसेंट बोवाइन एल्बुमिन ऐड कर देंगे। फिर उसको नब्बे परसेंट एल्कोहल के अंदर फिक्स कर लेंगे। फिर उसको प्रॉपरली कैसेट, लेबल्ड कैसेट के अंदर प्लेस कर देंगे। और इस कैसेट को फिर क्या है, फिक्सेटिव फ्लूइड में डालेंगे और किस चीज़ के लिए सबमिट कर देंगे अपन, जैसे टिश्यू प्रोसेसिंग हो गई या फिर अदर कोई कंपोनेंट हो गई, उसके लिए सबमिट कर देंगे। नेक्स्ट देखिए प्रोसीजर। तो सबसे पहले तो क्या है, कोई फ्लूइड सैंपल ले लिया आपने, फिर उसको सेंट्रीफ्यूज किया डायग्राम के द्वारा देखिए। सेंट्रीफ्यूज करने के बाद जो सेडिमेंट है, सेडिमेंट ले लिया बॉटम का, फिर उसको क्या है, डिकेंट सुपरनेटेंट यानी डिस्कार्ड the supernatant, ऊपर का जो सुपरनेटेंट है, ऊपर का पार्ट, उसको डिस्कार्ड कर दिया। और ड्राई और जो एक्स्ट्रा सेडिमेंट है उसको क्या है, ड्राई कर लिया आपने ब्लोटिंग पेपर के ऊपर या फिल्टर पेपर के ऊपर। Melt Histogel and according to the manufacture instruction, यानी फिर क्या है आपको हिस्टोजेल को क्या है, ये जो प्रोसीजर है सेल ब्लॉक का जो डायग्राम में दिखाया गया है वो हिस्टोजेल मेथड से है। तो हिस्टोजेल को क्या है, मेल्ट कर लिया आपने। Add one drop of molten Histogel, यानी मेल्टन पिघले हुए हिस्टोजेल को ऐड कर दिया आपने किसके अंदर, ट्यूब के अंदर। जेंटली सिर्फ विद इनको मिक्स करने के बाद अपन क्या करें, वुडन स्टिक के साथ इनको अच्छे से मिक्स किया, फिर कूल करेंगे इनको। कूल करने के बाद क्या करेंगे, रेफ्रिजरेटिंग सेडिमेंट, यानी जो नीचे सेडिमेंट बचा हुआ है उसको क्या किसमें ट्रांसफ़र कर देंगे, सॉलिड हिस्टोजेल यानी टिश्यू प्रोसेसिंग कैसेट के अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे। फिर उसका टिश्यू प्रोसेसिंग होगा और ten percent ten percent formalin से वॉश कर लेंगे लास्ट में, और क्या तैयार हो जाएगी आपकी process for paraffin embedding. Embedding के लिए आगे कैसेट तैयार हो जाएगी। तो इस तरीके से क्या है, अपन सेल ब्लॉक को प्रिपेयर कर सकते हैं, यानी एक ब्लॉक कैसेट या एक ब्लॉक बन जाएगा जिसका जो किसके जैसे एग्जामिन करेंगे अपन हिस्टोलॉजी के अंदर। यानी सबसे पहले तो क्या है, जैसे अगर एल्बुमिन मेथड देखें तो सबसे पहले तो कोई फ्लूइड लिया, फिर उसको सेंट्रीफ्यूज किया यानी सैंपल को, फिर ऊपरी सुपरनेटेंट जो है वो डिस्कार्ड कर दिया, फिर उसमें क्या है टू से थर्टी परसेंट एल्बुमिन मिक्स किया ट्यूब के अंदर, सेडिमेंट के अंदर। उसको मिक्स करने के बाद उसको छोड़ दिया, छोड़ने के बाद उसका क्या किया, रेफ्रिजरेटिंग की। रेफ्रिजरेटिंग कितने मिनट के लिए, पाँच से दस मिनट के लिए। फिर उसको क्या है आगे हिस्टोपैथोलॉजी के प्रोसीजर में छोड़ दिया कैसेट में डाल के उस स्पेसिमेन को, फ्लूइड को। और फिर क्या कर लिया उसकी कैसेट को क्या है, ड्राई करने के बाद वो क्या तैयार हो जाएगा, एक सेल ब्लॉक तैयार हो जाएगा, प्रिपेयर हो जाएगा। और उसकी अपन फिर स्टेनिंग कर सकते हैं अगर करना चाहें तो। और इसको किस चीज़ के लिए काम में लेंगे अपन, Histopathology यानी साइटोलॉजी के मटेरियल को एग्जामिनेशन के लिए काम में ले सकते हैं।
इसी तरीके से अपन क्या है एल्बुमिन मेथड में करते हैं। डायग्राम के अंदर तो क्या है हिस्टोजेल मेथड दिखाया गया। सेल ब्लॉक प्रिपरेशन कंप्लीट होने के बाद सेकंड टॉपिक क्या है, बार बॉडीज यानी एक्स क्रोमेटिन जो फीमेल के अंदर प्रेजेंट होता है। इसकी डिस्कवरी किसने की थी, तो मैरी बार ने की थी। Barr bodies is an inactive X chromosome present in females, यानी बार बॉडीज क्या होती हैं कि इनएक्टिव फॉर्म में जो एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट होता है, सेक्सुअल क्रोमोसोम फीमेल्स के अंदर, उसको क्या बोलते हैं अपन, बार बॉडीज बोलते हैं। Each normal healthy female has double X pairs of the sex chromosome, यानी एक हेल्थी, हेल्थी फीमेल के अंदर एक जोड़ी क्या है, एक्स क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। और आपने देखा होगा मेल्स के अंदर तो एक्स वाई क्रोमोसोम होते हैं, लेकिन फीमेल के अंदर एक्स एक्स क्रोमोसोम होते हैं। Inactive X chromosome bind with nuclear membrane, और ये जो इनएक्टिव क्रोमोसोम्स होते हैं वो किसके साथ बाइंड अप रहते हैं, तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के साथ ये बाइंड अप रहते हैं। Next, Barr bodies is Klinefelter syndrome 47 triple X या टर्नर सिंड्रोम, यानी बार बॉडीज के अंदर कोई प्रॉब्लम हो जाए, यानी एक एक्स ज़्यादा आ जाए, तो उस क्रोमोसोम कितने हो गए टोटल 47 हो गए, जिसको अपन क्या बोलते हैं, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम भी बोलते हैं या फिर टर्नर सिंड्रोम भी बोल सकते हैं। तो शुरू से देखिए कि बार बॉडीज की डिस्कवरी किसने की, मैरी बार ने की है। Barr bodies is an inactive chromosome present in female, यानी बार बॉडीज क्या है, एक इनएक्टिव क्रोमोसोम्स है जो किसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, फीमेल के अंदर। इस और हेल्थी फीमेल के अंदर एक जोड़ी क्या है, एक्स क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। Inactive X chromosome bind with nuclear membrane, और ये जो इनएक्टिव क्रोमोसोम है वो किसके साथ बाइंड अप रहते हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के साथ। Barr bodies is Klinefelter syndrome, अगर बार बॉडीज के अंदर एक्स क्रोमोसोम की काउंट ज़्यादा हो जाए तो उसके कारण क्या डिजीज होगी, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम हो जाएगा या टर्नर सिंड्रोम हो जाएगा। यानी उनके अंदर क्या है, कुछ कुछ मेल्स के लक्षण आने लग जाएंगे, सिम्टम्स दिखाई देने लग जाएंगे।
नेक्स्ट देखिए आप क्या है इसके अंदर। नेक्स्ट है पोजीशन ऑफ बार बॉडीज, यानी वो बार बॉडीज जो है वो कहाँ पे प्रेजेंट होती है, तो mostly bind to nuclear membrane, यानी मोस्टली जो बार बॉडीज है वो किसके साथ अटैच रहती है, न्यूक्लियस की जो मेम्ब्रेन है उसके साथ अटैच रहती है। फाउंड इन फ्रीली साइटोप्लाज्म, और फ्री साइटोप्लाज्म के अंदर भी प्रेजेंट रहती है। टेस्ट फॉर बार बॉडीज, यानी बार बॉडीज के लिए अपन कौन सा टेस्ट करते हैं, तो Barr bodies can be easily and clearly observe in the buccal smear of the females, यानी बार बॉडीज है उनको अपन इजीली यानी आसान से और क्लियरली यानी अच्छे तरीके से ऑब्जर्व कर सकते हैं कि इसके अंदर जो फीमेल्स की बकल स्मीयर क्या है, बकल कैविटी से कोई फ्लूइड लेके उसकी जो स्मीयर बनाएंगे उसके अंदर फीमेल से। Next, buccal smear is the test cell are taken from the lining of mouth. और बकल स्मीयर क्या है, टेस्ट सेल्स है जिसको कहाँ से लेते हैं अपन, कि अपने माउथ से लेते हैं, माउथ के अंदर जो लाइनिंग पार्ट है वहाँ से लेते हैं, taken from the lining of mouth यानी लाइनिंग माउथ से लेते हैं। Next, cells are the collected by spatula in buccal mucosa of lung, of tongue. ये सॉरी लॉन्ग गलत दिखा गया है, यहाँ पे क्या है टंग, यानी सेल्स हैं वो कहाँ से कलेक्ट करते हैं अपन, स्पैचुला के द्वारा कलेक्ट करते हैं। बकल म्यूकोसा है जो अपना उसकी टंग के, टंग से यानी जीभ से। Next, it appear as a round attach to the nuclear membrane. और ये क्या है, अपीयर कैसा होता है, राउंड कलर के राउंड दिखाई देती हैं आपको और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से अटैच हुई दिखाई देंगी। तो पोजीशन क्या होगी कि बार बॉडीज किसके साथ अटैच रहती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के साथ, और ये साइटोप्लाज्म में फ्री होती है। और बार, बार बॉडीज को अपन बक्कल स्मीयर बना के अच्छे तरीके से ऑब्जर्व कर सकते हैं, इजीली ऑब्जर्व कर सकते हैं, देख सकते हैं। और सैंपल कहाँ से लेते हैं, तो अपने माउथ के अंदर जो लाइनिंग पार्ट है यानी टंग के ऊपर, उससे क्या है सैंपल लेते हैं बकल माउथ से। और सेल्स को कलेक्टेड किसके द्वारा करते हैं, तो स्पैचुला के द्वारा कलेक्टेड करते हैं बकल म्यूकोसा ऑफ लंग यानी, अ, बकल म्यूकोसा ऑफ टंग यानी जीभ की लाइनिंग नेटवर्क से अपन क्या है सैंपल कलेक्ट करते हैं। और इसके अंदर आपको कैसी दिखाई देंगी बार बॉडीज, तो आपको राउंड दिखाई देंगी और जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के साथ अटैच हुई हुई दिखाई देंगी।
नेक्स्ट क्या है रिक्वायरमेंट, यानी क्या क्या चीज़ें चाहिए आपको बार बॉडीज़ के लिए, इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए। तो बक्कल एपिथेलियल सेल चाहिए आपको, ठीक है, यानी सैंपल चाहिए, स्पैचुला चाहिए सैंपल कलेक्शन के लिए, डिस्टिल वाटर चाहिए, ग्लास स्लाइड्स चाहिए स्लाइड बनाने के लिए, कार्बन फुक्सिन चाहिए स्टेनिंग के लिए, और माइक्रोस्कोप चाहिए एग्जामिनेशन के लिए। तो रिक्वायरमेंट के अंदर सबसे पहले तो सैंपल चाहिए, यानी बक्कल एपिथेलियल सेल्स चाहिए, स्पैचुला चाहिए सैंपल कलेक्शन के लिए, डिस्टिल वाटर चाहिए, ग्लास की स्लाइड चाहिए स्लाइड प्रिपरेशन के लिए, और क्या चाहिए, कार्बन फुक्सिन चाहिए किस चीज़ के लिए, कि जो स्मीयर आपने प्रिपेयर की है एक्स क्रोमोसोम्स की फीमेल की, उसको क्या है स्टेन किया जा सके, क्योंकि क्रोमोसोम्स के लिए स्टेनिंग कौन सी काम में लेते हैं, कार्बन फुक्सिन को। नेक्स्ट है माइक्रोस्कोप चाहिए, किसको, माइक्रोस्कोपी के लिए, यानी स्लाइड को एग्जामिन करने के लिए। नेक्स्ट देखिए प्रोसीजर। तो प्रोसीजर के प्रोसीजर के अंदर क्या होता है, सबसे पहले कि sample collected from buccal mucosa by the help of spatula, यानी किसी भी फीमेल का जिसकी एग्जामिनेशन करनी है बार बॉडीज़ की, उसके बक्कल म्यूकोसा से अपन क्या है सैंपल कलेक्ट करेंगे, किसकी हेल्प से, स्पैचुला की हेल्प से। Spread the sample on glass slide, यानी फिर इसको किसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे, ग्लास स्लाइड के ऊपर। Fix the smear in 95% alcohol, और अपन स्मीयर को किसके अंदर फिक्स करेंगे फिर 95% अल्कोहल के अंदर। Stain by carbon fuchsin for 15 minute, और जो स्मीयर प्रिपेयर किए फिक्स किए 95% अल्कोहल के अंदर, उसके बाद में उसको स्टेन करेंगे अपन किस चीज़ के द्वारा, कार्बन फुक्सिन के द्वारा, कितने मिनट के लिए, 15 मिनट के लिए। वॉशिंग, फिर उसको वॉश कर देंगे ताकि एक्सेस जो स्टेन है वो क्या हो जाए, रिमूव हो जाए। और वो स्टेन करने के बाद ड्राई होने के बाद उसको क्या कर लेंगे, माइक्रोस्कोपी कर लेंगे, एग्जामिन कर लेंगे। तो प्रोसीजर में क्या करेंगे, sample collected from buccal mucosa by the help of spatula, यानी स्पैचुला की हेल्प से सैंपल कलेक्ट करेंगे, फिर उसको स्प्रेड कर देंगे अपन ग्लास स्लाइड के ऊपर, फिर उसको fix in the fix the smear in 95% alcohol, यानी स्मीयर को क्या है 95% अल्कोहल में फिक्स करेंगे, फिर कार्बन फुक्सिन से अपन स्टेन करेंगे कितने मिनट के लिए, 15 मिनट के लिए, फिर उसको वॉश करेंगे, वॉश करने के बाद क्या करेंगे, उसकी माइक्रोस्कोपी कर लेंगे, और माइक्रोस्कोपी के अंदर देख लेंगे कि एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट है या नहीं है। नेक्स्ट देखिए क्या है रिजल्ट। तो रिजल्ट कैसा होगा इसका, dark stain Barr bodies attach to nuclear membrane is present in females, यानी डार्क स्टेन हो जाएंगी बार बॉडीज एक्स क्रोमोसोम जो आपको किसके साथ अटैच हुए दिखेंगे, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के साथ अटैच हुए दिखेंगे, और ये किसके अंदर प्रेजेंट होंगे, फीमेल सेल्स के अंदर, मेल के अंदर not present. Next है यूजेज, यानी अपन किस चीज़ के लिए काम में लेते हैं इनको, तो sex determination in forensic science, यानी फोरेंसिक साइंस के, फोरेंसिक साइंस के अंदर सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए एक फीमेल है या मेल है।
Next, player requirement medical checkup, यानी प्लेयर्स के मेडिकल चेकअप के लिए प्लेयर्स को रिक्वायरमेंट होती है खेलने से पहले, तो उस टाइम पे भी चेक करते हैं। डायग्नोसिस ऑफ इंटरसेक्स, और इंटरसेक्स को डायग्नोज करने के लिए। तो रिजल्ट तो क्या होगा कि अब वो आपको कैसे दिखाई देंगे कि डार्क स्टेन दिखाई देगी, बार बॉडीज जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के साथ अटैच हुई राउंड दिखाई देगी। और ये किसके अंदर प्रेजेंट होगी? फीमेल सेल्स के अंदर, मेल के अंदर नॉट प्रेजेंट। यूजेज क्या है? तो सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए फोरेंसिक लैब में काम में लेते हैं, फोरेंसिक साइंस के अंदर। प्लेयर रिक्वायरमेंट मेडिकल चेकअप, और प्लेयर्स को मेडिकल चेकअप की रिक्वायरमेंट होती है उस टाइम पे भी अपन करके देखते हैं। और डायग्नोसिस ऑफ इंटरसेक्स, इंटरसेक्स का पता लगाने के लिए भी अपन क्या कर सकते हैं, बार बॉडीज़ की एग्जामिनेशन इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट लेक्चर आपका किसका होगा? हीमेटोलॉजी के, यानी Histopathology के अंदर जो आपके हीमेटोलॉजी के टॉपिक्स हैं उनके ऊपर होगा, जैसे बीटी ब्लीडिंग टाइम हो गया, क्लोटिंग टाइम हो गया, या फिर क्या है प्रोथ्रोम्बिन टाइम हो गया। तो वो सारे क्या है अपन नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। जो क्या है लास्ट पॉइंट आपका हीमेटोलॉजी किसका, Histopathology का। Thanks to all.